तो कैसे एक गरीब और शर्मीला लड़का जिसके पास कैमरा और माइक खरीदने तक के पैसे नहीं थे बन गया दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर तो आईए जानते हैं जिमी डॉनल्सन के मिस्टर बीस्ट बनने तक के सफर के बारे में साल 1998 में यूनाइटेट स्टेट के कांसाज में जिमी डॉनल्सन का जन्ब हुआ और उनकी परवरिश नॉर्थ कैरोलाइना के छोटे से टाउन ग्रीन विले में अपने बड़े भाई सीजे डॉनल्सन के साथ हुई और क्योंकि उनकी मा सुई डॉनल्सन एक सिंगल मदर थी और वो मिलिटरी में काम करती थी इसलिए उनकी पोस्टिंग एक शहर से दूसरे शहर होती रहती थी शुरुवाती दिनों से ही मिस्टर बीस का मन हमेशा से ही लेगोज बिल्ड करने में और बेजबॉल में ही लगता था और जिमी ने बताया कि बचपन से ही वो बहुत शरमी ले थे और वो हमेशा अपनी कैप इस तरह पहनते थे ताकि कोई उनकी तरफ ना देखे अपनी शरम की वज़ा से ही जिमी बचपन से ही घर में सिर्फ स्पोर्ट शोज और यूट्यूब पर वीडियो देखना ही पसंद करते से अपने दोस्त क्रिस टाइसन के साथ और एक दिन अचानक से ही जिमी ने क्रिस को ये बताया कि वो यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं क्योंकि उनके एक फेमस यूट्यूब क्रियेटर वोडीज गेमर टेक ने अपनी जॉब छोड़कर फुल टाइम यूट्यूब पर काम करना शुरू कर दिया और वो भी तब जब किसी को ये तक नहीं पता था कि आप यूट्यूब से पैसा भी कमा सकते हैं जिमी इस बास से काफी ज्यादा प्रभावित हुए और उन्होंने अपना खुद का यूट्यूब चैनल खोलने की ठान ली और जिमी को अपने चैनल का नाम मिला एक्सबॉक्स गेम खेलते वक्त जब अचानक से ही नाम की लिस्ट में से उन्हें एक नाम देखा मिस्टर बीस्ट उन्हें ये नाम काफी ज्यादा पसंद आया इसलिए जिमी ने अपने चैनल का नाम मिस्टर बीस्ट रख लिया शुरू आती दिनों में मिस्टर बीस ने जब उनकी उमर तकरीमन 13-14 साल की थी अपने चैनल पर गेमिंग वीडियो स्ट्रीम करना शुरू किया जिसमें वो अक्सर दूसरे यूट्यूबर्स के बारे में बताते थे कि वो कितना कमाते हैं यूट्यूब पंदरा साल की उमर आते आते मिस्टर बीस क्रोंज डिजीज से पीलित हो जिसकी वजह से उनका वजन दिन पर दिन घटने लगा वो कोई भी खाना हजम तक नहीं कर पाते थे और इस डिजीज से उन्हें काफी ज्यादा धर्द जेलना पड़ रहा था कि वो बेट से तक नहीं उट पाते थे इसलिए जिमी ने बेजबॉल तक खेलना छोड़ दिया था और अपना पूरा ध्यान यूट्यूब पर ही देना शुरू कर दिया इसलिए मिस्टर बीस ने तीन महीने तक लगातार हर दूसरे दिन अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड करना शुरू किया और बड़ी महिनत के बाद 2014 में जाकर पहली बार उनके सब्सक्राइबर 1000 के उपर हो पाए और मिस्टर बीस ने ये सोचा जैसे ही उनके सब्सक्राइबर 10,000 क्रॉस कर जाएंगे वो अपनी मदर को बता देंगे कि वो यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं और ना ही उनके पास कोई पैसे थे कि वो कैमरा और माइक्रोफोन तक खरीद मैं और अब तक वो अपनी वीडियो एक विंडोस फोन पे रिकॉर्ड करते थे आखिरकार महीनों तक पैसा बचाने के बाद उन्होंने एक माइक्रोफोन खरीदा और पूरे एक साल पैसा बचाने के बाद फाइनली जा कर एक लैप्टॉप खरीदा और आखिरकार मिस्टर बीस ने बड़ी कोशफिशों के बाद अपने पेरेंट्स को एक पुराने आईफोन खरीदने के लिए मना लिया जिसके बाद जाकर ही मिस्टर बीस ने थोड़ी धंग के क्वालिटी की वीडियो अपलोट करना शुरू करी और आखिरकार बड़ी मेहनत और मशक्कत के बाद जाकर मिस्टर बीस ने यूट्यूब से पहले 100 डॉलर यानि तकरीमन 8,000 रुपए यूट्यूब से कमाई पर भले उस टाइम पर उनकी वीडियो में सिर्फ 5,000 से 10,000 वियूज ही आ रहे थे पर फिर भी वो अपनी इतनी परफॉर्मन से भी खुश थे पर धीरे धीरे यूट्यूब का ये शौक मिस्टर बीस के लिए उपसेशन में बदल गया और वक्त ये आया कि अब लगबग 1,000 डॉलर पर मंत यानि 80,000 रुपए यूट्यूब से कमाने लगी और आखिरकार एक दिन मिस्टर बीस ने एक वीडियो बनाई जिसमें उन्होंने 40 घंटे तक लगातार एक लाग तक बिना रुके काउंटिंग करी और फाइनली जाकर इस वीडियो को लोगों ने बहुत ज्यादा देखा और ये मिस्टर बीस की पहली वीडियो थी जो वाइरल हो गई जिसके बाद जाकर मिस्टर बीस को ये तो पता चल गया था कि वो यूट्यूब पर अगर इस तरह के अजीबों गरीब चैलेंज करेंगे तो लोग उन्हें जरूर पसंद करेंगे जिसके बाद उन्होंने पूरी डिशनरी पढ़ने वाली और तो और 24 गंटे तक फिजिट स्पिनर से खेलने जैसी वीडियो बनाई और लोग उनकी वीडियो पसंद करते गए उन्होंने और भी इस जैसी वीडियो बनाना शुरू किया जिसको लोगोंने काफी ज्यादा पसंद किया और फाइनली जाकर उन्हें पहली ब्रैंड डिल मिली 5000 डॉलर की एक वीडियो में ब्रैंड एंडॉर्स करने के लिए पर उन्होंने ये ओफर रिजेक कर दिया और 10,000 डॉलर की मांग करी क्योंकि वो एक वीडियो बनाना चाहते थे जिसमें वो एक होमलेस परसन को मनी डोनेट करना चाहते हैं उनके क्लाइन को ये आइडिया पसंद आया और उसने आकेरकार 10,000 डॉलर का पेमिंट कर दिया जिसके बाद ही उनकी फिलांत्रोफिकल वीडियो की शुरुआत हुई जहां उन्होंने लोगों को हेल्प करना शुरू किया वो एक ब्रैंड डील से पैसा लेकर अगली वीडियो में डोनेट कर देते थे जिससे उनकी वीडियो की पॉपुलारिटी बढ़ती जा रही थी और लोग दिन पर दिन उनकी वीडियो पसंद कर रहे थे और मिस्टर बीस्ट के हिसाब से उनकी लाइफ का बेस दिन था जब पहली बार उन्होंने अपनी मदर को एक लाग डॉलर यानि तकरीबन असी लाग इंडियन रुपीज का चेक दिया था और धीरे धीरे करके उनके ये डोनेशन वाले वीडियो की वैलियू बगती गई क्योंकि अब उनको लोगों की मदद करना अच्छा लगने लगा था और एक दिन मिस्टर बीस को एक मिलियन ट्रीस प्लांट करने का आइडिया आया और काफी कंपनीज और फार्मर से बात करने के बाद उन्हें ये पता चला कि ये करना नामुम्किन है और एक मिलियन ट्रीस प्लांट करना बहुत बड़ा नंबर है पर मिस्टर बीस की अनूटी सोच और हर इंपॉसिबल चीज़ को पॉसिबल बनाने की ललक ही ने इस एक मिलियन ट्रीस को अब और इंपॉसिबल बीस मिलियन ट्रीस प्लांट करने के आईडिय में बदल दिया था इसलिए Mr. Beast ने अपने ट्विटर अकाउंट पर अपने 20 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे होने की खुशी में पूरे 20 मिलियन ट्रीस प्लांट करने का फैसला किया जिसके बाद जाकर उनकी मुलाकात नास्था और एपल के इंजीनियर मार्क रॉबर से हुई उसके बाद दोनों लोगों ने मिलकर इस प्रोजेक्ट में काम करना शुरू किया और एक संस्था आरबर डे फाउंडेशन से जाकर मिले जिन्होंने टैकलो मिलियन ट्रीस पहले ही से प्लांट करे हुए हैं जिसके बाद Mr. Beast के लिए एक बड़ी प्रॉबलम थी 20 मिलियन डॉलर रेस करना सिर्फ दो महीने के अंदर तो उन्होंने दूसरे यूट्यूबर से हल्प मागनी शुरू करी जिसमें उन्होंने 1 डॉलर पर ट्री और टीम ट्रीस के नाम से कैमपेन चलाया और दूसरे फेमस यूट्यूबर ने भी इस अच्छे कॉस के लिए उनकी मदद करी इस कैमपेन को आगे बढ़ाने के लिए और यहां तक कि इलॉन मस्क ने भी पूरे एक मिलियन डॉलर इस कैमपेन के लिए डोनेट किये और आखिरकार दो महीने के अंदर ही बीस मिलियन डॉलर रेस करने का इतना इंपॉसिबल गोल भी मिस्टर बीस ने पूरा करके दिखाया और साल आया दो हजार बीस का जब कोविड नाइटीन से पूरी दुनिया में लॉक डाउन हो गया और जब पूरी दुनिया कोरोना वाइरस से परिशानती और खाने की भी शॉर्टेज हर जगह थी तो उस टाइम पर मिस्टर बीस ने जाके दो मिलियन मील्स डोनेट करी थी पर मिस्टर बीस ही यही नहीं रुके उन्होंने दुनिया का फ्री रेस्टॉरेंट खोला जिसमें कोई बी कभी बी जाकर कुझ भी खाना बिना पैसो के ही खा सकता है जिसके बाद जाकरी मिस्टर बीस ने एक और चैनल मिस्टर बीस फिलान्थरोफी नाम से खोला इस चैनल के एड रविन्यू और ब्रैंड डील्स का पूरा पैसा मिस्टर बीस डोनेट कर देते हैं और साल आया 2023 का जब पूरी दुनिया में मिस्टर बीस की चर्चा होने लगी जब उन्होंने एक हजार लोग जो देख नहीं पाते उनका ऑपरेशन करवाया ताकि वो दोबारा देख सके जिस काम के बाद मिस्टर बीस को पूरी दुनिया में सराया गया शायद यही वज़ा है कि इस टाइम पर मिस्टर बीस के पास 132 मिलियन से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर है यूट्यूब पर इस टाइम पर मिस्टर बीस्ट दुनिया के सबसे बड़े सोलो यूट्यूबर है साथ ही में मिस्टर बीस्ट, मिस्टर बीस्ट रियाक्ट, मिस्टर बीस्ट फिलान्थ्रफी जैसे और भी तस से ज्यादा यूट्यूब चैनल के ओनर है अब बस इंतिदार इस चीज़ का है कि आगे आने वालों सालों में मिस्टर बीस क्या क्या कमाल करके दिखाते हैं और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना पिल्कुल न भूलें और बेल आइकन जरूर दबादें